इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rivarox 20 tablet is a medicine known as an anticoagulant or blood thinner. यह खून के थक्के बनना की रोकथाम और इलाज करने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल स्ट्रोक और हार्ट अटैक के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। यह आपकी टांगों, फेफड़ों, मस्तिष्क और हार्ट की नसों में क्लॉट बनने से रोकता है और उनका इलाज करता है। Rivarox 20 tablet is commonly used in patients with irregular heart rhythm, यानी कि atrial fibrillation, to prevent clot formation. यह उन लोगों में थक्के होने के जोखिम को भी कम करता है जो घुटने या कूल्हे के प्रतिस्थापन की सर्जरी करा चुके हैं। इसे भोजन के साथ लेना चाहिए और हर दिन एक ही समय पर लेना बेहतर होता है। आपको इस दवा को कई वर्षों तक, कुछ मामलों में तो जीवन के लिए भी लेना पड़ सकता है। अपने डॉक्टर के मार्गदर्शन के बिना इसे लेना बंद न करें और न ही खुराक बदलें। यह आपको तेजी से हार्ट अटैक, स्ट्रोक या थ्रोम्बोसिस यानी कि रक्त वाहिका के भीतर खून के थक्के की एक संरचना के जोखिम पर डाल सकता है। आप अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव करके, जैसे कि धूम्रपान न करना, स्वस्थ डाइट खाना, नियमित रूप से व्यायाम करना और ज़रूरत पड़ने पर वजन घटाकर अपने लिए खून का थक्का जमने के जोखिम को कम कर सकते हैं। The most common side effect of Rivarox 20 tablet is bleeding more easily than normal, for example, having nosebleeds or bruising. अगर आपको किसी लक्षण का अनुभव होता है तो अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं। Do not take this medicine if you have severe kidney or liver problems, if you are currently bleeding or if you are taking other medicines to reduce blood clotting. इस दवा का इस्तेमाल करते समय आपको स्तनपान नहीं कराना चाहिए। अन्य एंटीकोएगुलेंट से विपरीत इस दवा को लेते समय एक रेगुलर ब्लड टेस्ट यानी कि पीटीआईएनआर की आवश्यकता नहीं होती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।